ASIAN GAMES में gold medal से आज के दिन की शुरुआत हुई और वो मौका आया जब यहाँ चाइना की धरती पर भारतीय तिरंगा ऊपर था और चाइना उससे काफ़ी नीचे। मेरे साथ ऐश्वर्य है। ऐश्वर्य के गले में आप देख रहे हैं दो MEDAL है, पहला gold medal है और दूसरा आप दिखाइए, थोड़ा सा कैमरा नज़दीक लाइए और दिखाइए, ये ब्रॉन्ज है और ये है gold medal. काफ़ी मेहनत के बाद ऐश्वर्य को ये MEDAL मिला है। लेकिन ऐश्वर्य, यहाँ हमेशा से एक चीज़ रहती है ना कि हम भारतीय हैं और जब अपना तिरंगा ऊपर जाता है और चाइना हम यहाँ पर कॉम्पीट, कम्पीट, कम्पीट कर रहे हैं, उनका तिरंगा हमसे थोड़ा नीचे था, आपके लिए कितना प्राउड फीलिंग मोमेंट?
सर, काफ़ी प्राउड मोमेंट है ये हम, हम, हम अपन सबके लिए कि आज हमने 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में टीम में gold medal जीता है, जिसके साथ हमने टीम का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है यहाँ पे। और, और इंडिविजुअल इवेंट में मैंने फाइनल्स में अपना ब्रॉन्ज MEDAL जीता और काफ़ी खुशी का दिन है मेरे लिए और काफ़ी प्राउड मोमेंट है कि चाइना में आके चाइनी, चाइना के लोगों को ही हरा के अपन ने अपने देश का नाम रोशन करा है और gold medal जीता है।
बिल्कुल। और अगर ऐश्वर्या बात की जाए ना आपके करियर की, तो अभी आ, कह सकते हैं कि शुरुआत ही है, है ना, इट्स जस्ट अ बिगनिंग। और जिस तरीके से आपने मेहनत की, यहाँ तक पहुँचे, पूरे टीम एफर्ट को आप कैसे देखते हैं? और चूँकि अब ओलंपिक्स भी नज़दीक है, तो उसके ऊपर में आप क्या कहना चाहेंगे?
सर, मेरे करियर को वैसे तो 8 साल हो गए हैं जिस जब से मैंने शूटिंग स्टार्ट किया है और जिसमें सबसे बड़ा हाथ मेरे भाई का है जिनका नाम नवदीप सिंह राठौर है, जिन्होंने मुझे शूटिंग में लाया, मेरे को बचपन से ही मतलब शूटिंग वाले पीरियड से ही गाइड किया कि कैसे क्या शूटिंग है, ये वो, मुझे गेम में लाना ही वो है। और उनके बाद जैसे मध्य प्रदेश शूटिंग एकेडमी में मैं अपना ट्रेनिंग वगैरह करता हूँ, मुझे सबसे पहले सिलेक्ट में वहाँ पे हुआ था 2015 में। और जो सपोर्ट मुझे उनसे मिला है, जो हमारे मिस्टर मैम है यशोधरा मैम, जो वो सपोर्ट उनने हमें अभी तक दिया है और अभी आगे भी वो देंगे, तो जिसकी मदद से हम आज यहाँ तक पहुँचे और देश को MEDAL जीता है। और एनआरआई से भी काफ़ी सपोर्ट मिला है हमें, साई से, टॉप से और ओजीक्यू से, तो काफ़ी अच्छी बात है सर।
ऐश्वर्या, अगर हम बात करें कि हर खिलाड़ी के ना करियर में थोड़े अप्स एंड डाउन्स होते हैं, स्ट्रगल होता है, तो ऐश्वर्या के करियर में क्या स्ट्रगल था, क्या है कहानी?
सर वैसे ऐसा कोई बड़ा स्ट्रगल मेरे लाइफ में हुआ नहीं है कि जैसे मैंने 2015 में ही अपना शूटिंग करियर स्टार्ट करा है और थोड़ा एकेडमिक्स में मैं इतना अच्छा नहीं था, तो पेरेंट्स ने भी बोला कि ऐश्वर्या को शूटिंग करवाई जाए, तो वहीं से मेरे भैया ने वो शूटिंग का करियर मेरा स्टार्ट किया है। और ऐसा ऐसा कोई संघर्ष या कुछ ऐसा तो कुछ हुआ नहीं है। बाकी जैसे 2020 ओलंपिक्स में मैंने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें हार्डली मेरा MEDAL आया नहीं था।
हाँ, बहुत। हाँ, हाँ।
हाँ, तो वो उस टाइम का एक पीरियड था सर कि वो थोड़ा मोमेंट, थोड़ा वो डाउनफॉल होता है कि अगर आप ओलंपिक्स में जा रहे हो, पार्टिसिपेट कर रहे हो, MEDAL जीतते हो तो सब कुछ वाह वाह है। और
चाइना, चाइना में आके कैसा लग रहा है, यहाँ की जो फैसिलिटीज़ हैं उसको लेकर आप कैसे देख रहे हैं?
आ, चाइना सर फैसिलिटीज़ वगैरह सब कुछ बहुत ही शानदार है, यहाँ पे किसी भी चीज़ की कोई भी कमी नहीं है और सब कुछ अच्छा है।
चलिए एक आखिरी सवाल, team event था, बैक होम जो लोग आपको पसंद करते हैं, जो प्यार करते हैं अपने देश में, उनको क्या कहेंगे?
आ, सर मैं उनको कहना कहूँगा कि thank you for always supporting me और उन सब की दुआओं से ही अभी आज हम यहाँ तक पहुँचे हैं और इससे और भी आगे जाएंगे।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।